जी हाँ नमस्कार, आपका हमारे इस न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत है। लेकर आए हैं 2011 का ईवीएस के जो पीआरटी में जो 30 परसेंट HTET में आए थे वो सोल्ड पेपर आपके सामने करा रहे हैं। आपको दो काम करना है, अगर आपके पास वीडियो क्लियर नहीं आ रही है तो आपकी क्लियरिटी 360 कर लीजिएगा वीडियो की, और इसके साथ साथ जो हम प्रश्न पूछे उसका आंसर जो आप सोच रहे हैं उसका आंसर वो कमेंट में ज़रूर डालिएगा, ताकि हम भी ये देख लें कि कितने बच्चे रुचि ले रहे हैं, कितने बच्चे नहीं रुचि ले रहे। उसके माध्यम से ही हम इस प्रैक्टिस सेट को आगे करेंगे, वरना नहीं करेंगे। और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा बच्चे होंगे उससे हमारा मनोबल बढ़ेगा। तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा, आपसे यही विनती हम करते हैं। तो सबसे पहले पहला सवाल जो ईवीएस का है, पाल प्रतिहार और राष्ट्रकूट पर नियंत्रण के लिए लड़े जो कि हर्ष के बाद शक्ति का प्रतीक था। यानी जो पाल परिहार और राष्ट्रकूट पर नियंत्रण के लिए जो लड़े जो कि हर्ष के बाद शक्ति का प्रतीक था, इनमें पंजाब, उज्जैन, कन्नौज और कांची इसमें जो है ऑप्शन में दिए हुए हैं। आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें कि कौन सा प्रश्न ठीक हो सकता है। हर्ष का नाम लिया है, आपको पता है कि हर्ष का नाम जब भी लिया जाता है तो कन्नौज और थानेसर का नाम लिया जाता है, तो इसमें थानेसर नाम नहीं है, कन्नौज है, तो कन्नौज इज राइट आंसर। जिस जिसने कन्नौज का नाम जो है सेकंड ऑप्शन दिया उनका ठीक है कि कन्नौज इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न है, धातु के अमलगम में दूसरा तत्व होता है, कार्बन, सोना, सोडियम या पारा। कमेंट करें फटाफट कि धातु के अमलगम में दूसरा तत्व होता है, धातु में अमलगम में जो दूसरा तत्व है वो क्या होता है। तो इसका राइट आंसर आपको बता दें कि सोडियम इज राइट आंसर. फटाफट कमेंट करें जो भी प्रश्न आए। यदि किसी विलयन का पीएच दो है तो यह क्या है? पीएच आपको पता है कि ये अम्ल क्षार को मापते हैं जी, जीरो से चौदह तक इनका मापन होता है, जीरो से सात, सात इनका उदासीन होता है। तो इस तर्ज पर अम्ल और क्षार को बांटा गया है। तो पीएच जो है सोरेनसन ने इसकी खोज की थी पीएच की, आपको बता दें कि उन्नीस सौ छह सात के आसपास खोज की थी। इसमें दुर्बल अम्ल, प्रबल अम्ल, दुर्बल क्षार या प्रबल क्षार, क्षार को और अम्ल को दो भागों में विभाजित किया कि प्रबल और दुर्बल, दुर्बल या प्रबल। तो इसका राइट आंसर हम आपको बता दें कि प्रबल अम्ल है। जीरो से सात जो अम्ल होता है आपको पता है, और आठ से जीरो से छः और आठ से चौदह तक जो है वो क्षार होता है। तो इसके हिसाब से प्रबल अम्ल राइट है। निम्न में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। आपको पता है कि वेद चार होते हैं, जिसमें ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, जो इसमें चार जो है समय काल के आधार पर बनाए गए हैं। तो सबसे पहला जो ऋग्वेद है वो समय की दृष्टि से सबसे पुराना ऋग्वेद ही है। भारत में कहाँ सींग युक्त गेंडा मिलता है? सींग जिसका सींग होता है वो कहाँ मिलता है? गुजरात, कर्नाटक, असम या केरल में से किस स्थान पर मिलता है? फटाफट कमेंट कीजिएगा, आपका कमेंट बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, कमेंट जरूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसका आएगा एक सींग वाला गेंडा जो प्रसिद्ध है असम में। एक उदासीन पिंड होता है, उदासीन पिंड क्या होता है? केवल धनात्मक आवेश, कोई ऋणात्मक आवेश नहीं है। नंबर दो, केवल ऋणात्मक आवेश, कोई धनात्मक आवेश नहीं है। या ऋणात्मक एवं धनात्मक आवेश बराबर होता है या कोई आवेश नहीं होता। एक उदासीन पिंड होता है। उदासीन पिंड के बारे में आपने सुना होगा। तो इसमें से ऑप्शन में से कौन सा ठीक है, फटाफट कमेंट कीजिएगा फटाफट। उदासीन होता है वो हमेशा से ही न्यूट्रल होता है, यानी न कम न ज़्यादा, तो न तो वो ऋणवेद है न वो धनवेद है, यानी इनका आवेश बराबर होता है। उदासीन की एक प्रवृत्ति होती है कि वह न तो नेगेटिविटी होती है न पॉजिटिविटी होती है, बीच का होता है। गोवा के दक्षिण का पश्चिमी घाट कहलाता है मालाबार, कन्नड़, कोंकण या उत्तरी सिरकार। फटाफट कमेंट कीजिएगा, इस प्रश्न का अच्छे प्रकार से कमेंट करें। जो गोवा के दक्षिण का पश्चिमी घाट कहलाता है, आपको पता है कि बांटा गया है अलग अलग स्थान को अलग अलग में, तो इसका राइट आंसर आपको हम बता ही देते हैं, Malabar is right answer. DDT क्या है? डीडीटी, डीडीटी नाम सुना होगा, घरों में भी सुना है, और जो खेती बाड़ी करते हैं, जो किसान जो है समाज से आते हैं बच्चे, उनको पता भी है डीडीटी का कहाँ इस्तेमाल किया जाता है। एक एंटीबायोटिक है या अन्य अपघटनीय प्रदूषक है या अपघटनीय उर्वरक है या डाइक्लोरो डाइफ्लोरो टाइटेनियम है। फटाफट कमेंट कीजिएगा, इसका राइट आंसर है अन्य अपघटित प्रदूषक है। लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? लोधी वंश की आपको पता है कि लोधी वंश के प्रसिद्ध जो है इब्राहिम लोधी, सिकंदर लोधी प्रसिद्ध हैं, तो इसकी स्थापना किसने की थी? बहलोल लोधी ने, सिकंदर लोधी ने या इब्राहिम लोधी ने? इसका राइट आंसर आएगा बहलोल लोधी ने। निम्न में से कौन सा जीवाणु जल प्रदूषण के सूचक के रूप में काम करता है? जल प्रदूषण के सूचक के रूप में स्टेफाइलोकोकस, डिप्लोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस या कोलीफॉर्म। इसका राइट आंसर आएगा कोलीफॉर्म is right answer. कक्षा आठ का एक विद्यार्थी मिश्रण के अवयव को पृथक कर, एक, पृथक करने के लिए एक प्रयोग करता है। प्रयोग की सारणी नीचे दी गई है, इसमें आप देख सकते हैं मिश्रण, चुंबक, जल नियमदक, नमक का जल। इसके ऑप्शन आप देख सकते हैं, ऑप्शन भी देख सकते हैं। लोहे की किले एवं बालू, लकड़ी के टुकड़े एवं बालू, लोहे की किले एवं चीनी, स्टेनलेस स्टील एवं चीनी। तो इसका राइट आंसर हम आपको बता ही देते हैं, लोहे की किले एवं बालू। बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? महात्मा बुद्ध, महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? मुजबानी याद होना चाहिए आपको।
अयोध्या, अयोध्या में राम का जन्म हुआ था, जैसे कि आपको पता है। सारनाथ का स्तंभ प्रसिद्ध है, वहां पर भी नहीं हुआ। लुबनु, लुबनी या बोध गया, लुबनी और बोध गया महात्मा बुद्ध से जुड़े हुए दो स्थान है। बोध गया जहां पर ज्ञान प्राप्त किया था और लुबनी जो है महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान है। इनकी माता का नाम यशोधरा था और कह सकते हैं सुदोधन इनके पिताजी का नाम था। कोणार्क मंदिर अवस्थित है। कोणार्क मंदिर कहाँ पर है? कोणार्क मंदिर पुरी में है। पुरी कहाँ पर है? राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, तमिलनाडु में या उड़ीसा में? पुरी इज दक्षिण भारत। दक्षिण भारत का नाम लेते हैं तो उड़ीसा, दक्षिण भारत का नाम लेते हैं तो उड़ीसा और तमिलनाडु आता है। तो इसका राइट आंसर आएगा उड़ीसा में। संतुलित समीकरण इसमें दिखाया गया है, आप देख सकते हैं। इसमें ए, बी, सी और डी का मान बताना है, ध्यान से देख लीजिएगा। आप कमेंट कर सकते हैं, फटाफट कमेंट करें, प्रश्न को पढ़े। अगर आपके मोबाइल की क्लियरिटी कम है तो क्लियरिटी को 360 कर लीजिएगा ताकि आसानी से आप प्रश्नों को देख सके। क्लियरिटी कम होने की वजह से धुंधली फोटो आपके मोबाइल में आ सकती है। तो इसका राइट आंसर आपको बता दें कि ऑप्शन दो। निम्न में से मौलिक अधिकारों का उपयोग एक उदाहरण नहीं है। एक उदाहरण नहीं है पूछा, ये ध्यान रखिएगा, एक उदाहरण नहीं है। बिहार में शिक्षकों को पंजाब से रोजगार तलाशना, ईसाई मिशनरियों द्वारा मिशन स्कूल की स्थापना करना, समान पद पर कार्य कर रहे महिलाओं और पुरुषों द्वारा समान वेतन प्राप्त करना, बच्चों द्वारा पैतृक संपत्ति का उत्तराधिकार पाना। फटाफट कमेंट करें, बहुत ही अहम प्रश्न है कि एक उदाहरण नहीं है पूछा है, मौलिक अधिकार का एक उदाहरण नहीं है, तो नहीं है वो है बच्चों द्वारा पैतृक संपत्ति का उत्तराधिकारी पाना। नेक्स्ट प्रश्न है, रासायनिक अभिक्रिया के संदर्भ में निम्न में से कौन सही है? तो ऑप्शन आप देख सकते हैं। रासायनिक अभिक्रिया उत्क्रमणीय होती है, सभी रासायनिक परिवर्तनों के दौरान ऊर्जा अवशोषित होती है, रासायनिक अभिक्रिया में रासायनिक बंधनों का टूटना व बनना होता है, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन तीन। प्रतिवर्ती क्रिया में प्रतिवर्ती चाप निम्न द्वारा बनता है। मस्तिष्क मांसपेशियां मेरुरज्जु संवेदनांग मेरुरज्जु मांसपेशियां मांसपेशियां मस्तिष्क मेरुरज्जु मांसपेशियां संवेदनांग मेरुरज्जु। इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन वन मस्तिष्क मांसपेशियां मेरुरज्जु। अगला है, जर्मनी के एकीकरण के पीछे किसका हाथ है? जर्मनी का नाम लिया जाता है तो आपको पता है कि तमाम बड़े बड़े नेताओं का, हिटलर जैसे नेताओं का नाम भी जर्मनी की दृष्टि से देखा जाता है, लेकिन जर्मनी का एकीकरण किसने किया था? फ्रेडरिक विलियम ने, हिटलर ने, गैरीबोल्टी ने या बिस्मार्क से ने? फटाफट कमेंट करें, बहुत ही आसान प्रश्न है, आपके कमेंट का वेट कर रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन तीन बिस्मार्क ने। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व है। भारत में जनसंख्या घनत्व कितना है 2011 के अनुसार पूछ रहे हैं हम। फटाफट कमेंट करें, आपका कमेंट बहुत ही महत्वपूर्ण है।
एक तीन सौ बयासी आएगा ऑप्शन वन। यदि एक चुंबक की छड़ को लंबाई की से चार टुकड़ों में काटा जाए तो ध्रुवों की कुल संख्या होगी। एक चुंबक है उसको काटा जाए, एक चुंबक है, आपको पता है कि उत्तर और पश्चिम दो दिशा में जो है चुंबक की जो है होती है, और एक छड़ की लंबाई से चार टुकड़े कर दिए जाए तो उसकी तो ध्रुवों की संख्या कुल कितनी होगी? ध्रुवों की संख्या पूछा है तो आठ होगी, चार दूनी आठ ही होगी। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2010 में भारत का स्थान कितना था? ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2010 में 116, 119, 123 या 132। फटाफट कमेंट कीजिएगा, फटाफट कमेंट करें। ऑप्शन टू वन वन नाइन। माओवादी आक्रमण के कारण समाचारों में रहा दांतेवाड़ा उपस्थित है। दांतेवाड़ा कहाँ पर है? दांतेवाड़ा एक कह सकते हैं कि माओवादी के लिए प्रसिद्ध है। असम में, पश्चिम बंगाल में, छत्तीसगढ़ में, आंध्र प्रदेश में। फटाफट कमेंट करें, कुछ समय इसमें नहीं मिलता है। ऐसे प्रश्न के तत्काल आपके मन में ऑटोमेटिक आंसर आने चाहिए। इसका राइट आंसर है छत्तीसगढ़। जनसंख्या मानव पूंजी बन जाती है जब निवेश किया जाता है शिक्षा में, स्वास्थ्य सुविधा में, प्रशिक्षण में, या फिर ये सभी। तो राइट आंसर है ये सभी। भोजन पकाते समय कभी कभी बर्तन में पेंदे की बाहरी सतह काली हो जाती है। इसका अर्थ है भोजन अधिक पक गया, ईंधन पूर्ण रूप से नहीं जल पा रहा है, बर्तन स्टील का बना है, प्रयुक्त ईंधन गैर परंपरागत है। इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन थ्री, ईंधन पूर्ण रूप से नहीं जल पाता। प्रीकराज अग्ना अग्नाशय में होता है, आप ये देख सकते हैं अग्नाशय में क्या होता है। ऑप्शन थ्री, दो प्रकार की कोशिका, अंतःस्रावित और बहिःस्रावित। और अगला प्रश्न आपसे हम पूछ रहे हैं, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त पहले उस समय 2011 में कौन थे? 2011 की बात करें, 2011 का सोल्ड क्वेश्चन पेपर है, तो उस समय तो आपको बता दें कि एस वाई कुरैशी थे, अब और हैं। एक ताज़ा अंडा शुद्ध पानी में डूब जाता है लेकिन नमक के संतृप्त विलय में तैरता रहता है, इसका क्या कारण है? तो अंडे के कवक में स्थित तरल माध्यम, शुद्ध जल का उच्च, नमक के पानी का उच्च घनत्व। अंडे का कवच कैल्शियम का बना होता है जो कि शुद्ध पानी से हल्का होता है। ऑप्शन आप जो उत्तर सोच रहे हैं फटाफट कमेंट करें। बहुत ही आसान प्रश्न है कि ताज़ा अंडा जो है शुद्ध पानी में डूब जाता है लेकिन नमक के नमक के विलय के बाद तैरता क्यों है? बताइएगा, फटाफट कमेंट कीजिएगा। इसका राइट आंसर हम ही बता देते हैं, आपके कमेंट नहीं आ रहे हैं। नमक के पानी का उच्च घनत्व। निम्न में से किस विधि द्वारा प्रयोगशाला में ऑक्सीजन गैस बनाई जाती है? प्रयोगशाला में कौन सी ऑक्सीजन किस विधि द्वारा की जाती है, ये फटाफट कमेंट करें। जो ऑप्शन नंबर वन है के सी आई ओ थ्री और एम एन ओ टू के साथ गर्म करने पर पानी के विद्युत अपघटन द्वारा, प्रकाश संश्लेषण द्वारा या एक और दो के द्वारा। के सी के सी आई ओ थ्री या MnO2 के साथ गर्म करने पर पानी के विद्युत अपघट्य द्वारा। फटाफट कमेंट कीजिएगा। ऑप्शन वन ही इसका राइट आंसर है दोस्तों। निम्न में से कौन संविधान सभा के सदस्य थे? संविधान सभा के इनमें से कौन थे? पंडित नेकीराम शर्मा जो कह सकते हैं कि हरियाणा के गौरव थे, सर छोटू राम भी हरियाणा के गौरव थे, श्री रणबीर सिंह हुड्डा भी हरियाणा के जो वो पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पिताजी थे श्री शेर सिंह। तो इसका राइट आंसर आएगा कि श्री रणबीर सिंह हुड्डा जो कि पूर्व कांग्रेसी मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पिताजी थे। एक गेंद किसी वेग के ऊपर की ओर उछाली जाती है, यह 50 मीटर ऊंचाई तक जाके फेंकने वाले के पास लौट आती है। तो इसके तय की गई दूरी 50 मीटर है, इसका कुल विस्थापन 100 मीटर है, इसकी कुल विस्थापन शून्य है, इसके द्वारा तय की गई दूरी कुल 120 मीटर है। तो आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट करें कि एक वस्तु को ऊपर फेंका 50 मीटर, ऊपर जाकर 50 मीटर से वापस आ गई, तो इसका विस्थापन क्या होगा? इसका विस्थापन शून्य होगा, क्योंकि जो वस्तु गई थी वो उधर ही आ गई, तो किसी दूसरे के पास नहीं गई है। तो option three is is right answer. आपके आपके पास इस वीडियो के माध्यम से हम यही देख रहे हैं कि कितने बच्चे इंटरेस्ट ले रहे हैं। अगर ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेंगे तो हम सोल्ड पेपर नहीं कराएंगे। तो आपसे आग्रह है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को शेयर करें, जो भी वीडियो डाले अच्छी प्रकार से देखें, यही हम उम्मीद करते हैं। और बार बार आपके कमेंट आ रहे थे, उसी के ध्यान में रखते हुए हम इस सोल्ड पेपर को करवा रहे हैं। तो धन्यवाद, जय हिंद।